करोना वाइरस बीमारी को रोकने के लिए हिमाचल सरकार द्वारा तीन अप्रेल से एक्टिव केस फाइंडिंग अभियान शुरू किये गए हैं इसी अभियान के तहत सीविल अस्पताल ज्वाली में स्वास्ते विभाद द्वारा बीमो डॉक्टर रंजन महता की अध्यक्ष पर बीमो डॉक्टर रंजन महता ने सभी चिकित्सा अधिकारियों को इस अभियान के बारे में आवशिक दिशा निर्देश दिये और इस अभियान को सफल बनाने का अगरह किया इस अभियान के तहत स्वास्ते कारेकरता हर घर में जाकर लोगों को कोविड-19 के लक्षिनो और एकत्रित करेंगी और एक मोबाई एद के महाद्यम से प्रति दिन जानकारी विभाग के साथ साजह करेंगी इस दोरान अगर किसी व्यक्ति में करोना वाइरस की जैसे लक्षिन पाई जाते हैं तो इस व्यक्ति की फिर से आईसोलेशन में भेज दिया जाएगा उन्हों जाना विमारी से कोबीड नाइंटीन से पीड़ते हैं और यह एक महामारी पैंडेमिक का रूप ले चुकी है तो इस समंद में भारत सरकार और हिमाचल सरकार ने एक्टिव केस फाइंडिंग आगे तो कंट्रोल में यह तो पहले से लगे हुए जो थे उनको हमने किया लेकिन फिर भी अगर कोई केस घरो में रह गे हैं जैसे हमने पर्स पोलियो के दुरान ढूंदे थे या पर एसी एफ टीवी की थी उसके दुरान ढूंदे थे ऐसे ही एक्टिव केस फाइंडिंग जो है कोबीड नाइंटीन के केसिस के लिए यह कल से शुरू हो रही है इस इसमें एक डिवेल्प कर लिया है उसके बारे में हम आज इनकी वर्कशॉप करवाई है नगरोटा सूरियां के बलॉग के जो सुप्रॉवाइजर मेडिकल आफिसर्स की और यह अब जाके अपने पेरिफरी में अपने गौंट जाके अभी शाम को करवाएंगे उनको इस से करवाएंगे कि इस कैसे उन्होंना स्क्रीनिंग करनी है ताकि अगर कोई घरो मैं है सिम्टोमेटिक केस तो उसकी जानकारी प्राफ़त की जा सके और उसको उसी लिहास से ट्रीटमेंट के लिए आगे बेज़ जा सके इसमें टी मेंबर जो है मेडिकल ऑफिसर आयरुमेदि वाज बरकर जो है वो भी टीम की सिदस्य होगी इस टीम जो है उसका ऐसे हो गा कि टीममे दो मेंबर होंगे एक आश्यावर करह वर्टम होगी और एक जो है वह सुआ ये डेली ये पेपरलेस वर्क होगा, ये एंड्रोइड मोबाइल से ही रिपोर्ट जो है, आप के द्वारा ही स्टेट इस्टिक हैड़कौर्टर पे चली जाए के रिपोर्ट एसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेयर और सब करें, हन्यवाल